चलिए बुरुटिन में रुख करेंगे एक बड़ी खबर का बड़ी जानकारी आपको बता रहे हिसार से इस वक्त की बड़ी खबर बता रहे हिसार में स्कूल बस बे काबू होने का मामला सामने आया है कई वाहनों में बस ने टक्कर मारी और इसे के साथ आपको बता दे कि ये बताया जा रहा है कि शराप के नशे में ये ड्राइवर था जिसकी वज़े से ये बड़ा हाथसा हुआ और करीब करीब तीन वाहनों को ये ड्राइवर तक्कर मारता हुआ आगे बढ़ा जिसकी वज़े से ये बड़ा हाथसा हुआ और करीब चालीज छातर जुथे इस बस में सवार बताये जा रहे हैं ये बड़ी जानकारी इस वक्त के आपको बता रहे है हिसार से यह बड़ी खबर बड़ी जानकारी बाइक चालक गंभीर रुप से घायल बताः जारा बेकाबू स्कूल बस ने वहनों में टकर मार दी वही बाइक सवार घायल बताः जारा जिसे फिलाल अस्पताल में भरती कराया है बाइक सवार को अस्पताल में भरती कराया है और इस पर अपडेट आपको लगातार देते रहेंगे बाइक सवार की सिटी को लेकर और कई वहनों में इस बस ने ट्रक करमारी है बाइक चालक को गंभीर रूप से घायल बता जा रहा है बेकाबू बस ने कई वहनों में टक्कर मार दिये तत्वीरें भी आप देखते हैं कि किस तरीके से बाइक यहाँ पर सड़क पर पड़ी हुई नजर आई वहीं जिस कार को टक्कर मारी है वो भी बुरी तरह से शतिग्रस्त हो गई बिल्कुल ये तस्वीरों में देख सकते हैं टीवी स्क्रीन में जिन वहनों को इस बस में टक्कर मारी है बेकाबू ये बस हुई जिसकी वज़र से ये हाथ सा हुआ और एक गाड़ी और एक मोटर साइकल जिसको इस बस ने टक्कर मारी पूरी तरह से परखचे दोनों वाहनों के उड़ गए है इन तस्पीरों में साफ तोर पर ये देखा जा सकता है और इसी से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कितना भीशन ये हाथ सा रहा है इस आर से ये बड़ी जानकारी स्पक्की बता रहे है जो आपर स्कूल बस बेकाबू हुई और नियंत्रित हुई और इसी की वज़े से हाथ सा